tanawaliphasle कौन कौन सी हैं, कई बार एग्जाम में आया है, तो आप ध्यान दीजिएगा। tanawaliphasle, ध्यान दीजिएगा, तना वाली फसलों का ट्रिक जो है थोड़ा फिल्मी अंदाज में है। हद कर दी आपने, ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर हद से हो गया हल्दी, इसका विस्तारित रूप देखिए, हद से हो गया हल्दी, कर से हो गया केसर, दी से हो गया आदि, आदि या इसी को हम अदरक भी बोलते हैं, और आ से हो गया आलू, और प से हो गया प्याज, और ने से हो गया लहसुन, ने से लहसुन या लहसुन, ठीक है। इस प्रकार से तना वाली फसलों के बारे में कभी अगर पूछा जाता है आपसे एग्जाम में तो आप ध्यान दीजिएगा, इसका ट्रिक है, हद कर दी आपने, हद से हल्दी, कर से केसर, दी से आदि, आ से आलू, प से प्याज, ने से लहसुन। ये हो गया tanawaliphasle. इस प्रकार से इस सीरीज में कोई भी आता है इसी से अपना कंपेयर करके आप तना वाली फसलों के बारे में जान सकते हैं। क्योंकि मैक्सिमम बार एग्जाम में ऐसा पूछा गया आलू क्या है, ऑप्शन देगा जड़ है, तना है, पत्ती है, फूल है। तो इस प्रकार से मैक्सिमम लोग जड़ मार के चले आते हैं। तो ये चीज क्या होता है, एग्जाम में गलत माना जाता है। आलू के नीचे भी अगर हम देखेंगे तो उसके नीचे जो है रेशा टाइप का, पतले पतले रेशे टाइप का जड़ होता है, जबकि आलू जो है तना वाला भाग माना जाता है, ठीक है। जबकि जड़ जो है आलू के नीचे पतला पतला जो रेशा निकला रहता है उसको हम क्या कहते हैं, वह उसका जड़ है, ठीक है। तो ये विशेष तौर पे आप ध्यान दीजिएगा, आलू पूछे या प्याज पूछे, प्याज का भी वही सिस्टम है, ठीक है। प्याज को भी काफी लोग जमीन के अंदर रहने की वजह से इसको जड़ मान लेते हैं, नहीं, ये जड़ नहीं है, यह प्याज जो है यह तना वाली है, तना वाला भाग है, ठीक है। वही हाल लहसुन का है, लहसुन भी, लहसुन के भी नीचे आप देखे होंगे जड़ होता है, प्याज के नीचे भी देखे होंगे प्याज के निचले हिस्से में भी जड़ होता है। तो जड़ दूसरी चीज, जड़ के ऊपर वाला भाग तना है, ठीक है। इसी प्रकार से अदरक में भी वही सिस्टम है, अदरक होता है उसमें भी पतला पतला रेशा होता है जमीन के अंदर जो पकड़ा रहता है, ठीक है। हल्दी का भी यही हाल है, ठीक है। तो आप विशेष तौर पे ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार से हल्दी, केसर, आदि, अदरक, आलू, प्याज और लहसुन, ये सारे जो हैं तना वाली फसलें हैं, ठीक है।